Hello students, welcome to my channel. I am Rashmi, your MathsTeacher. तो आज इस वीडियो में हम खत्म करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 12 मिसलिनियस एक्सरसाइज के लास्ट थ्री क्वेश्चंस बचे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इनको अच्छे से समझना। तो क्वेश्चन नंबर 4 इंपॉर्टेंट मार्क कर दो इसको। Find the coordinates of a point on y axis. तो हमें यहाँ पे क्या करना है, y-axis पे एक पॉइंट है, उसके कोऑर्डिनेट हमें यहाँ पे क्या करने हैं, फाइंड करने हैं। तो देखो थ्री एक्सिस बना लेते हैं यहाँ पे पहले। तो ये हमारी थ्री एक्सिस हो गई। अब आपको कह रहे हैं कि आप y-axis के ऊपर एक पॉइंट है उसके कोऑर्डिनेट्स यहाँ पे फाइंड करके बताओ। तो मैंने आपको जब 12.1 का इंट्रोडक्शन पढ़ाया था तब भी मैंने वहां पे आपको एक्सप्लेन किया था कि एक्सिस पे अगर आपको कोई भी कोऑर्डिनेट की बात हो रही है तो उस एक्सिस के ऊपर उसी का कोऑर्डिनेट होगा, बाकी सारे जीरो होंगे। जैसे हम टू डी में नहीं बात करते थे, आ, ये आपकी एक्स एक्सिस है और ये आपकी यहाँ पर वाई एक्सिस है, तो हम नहीं कहते हैं एक्स एक्सिस पे क्या होगा, वाई जीरो होता है, वाई एक्सिस पे एक्स जीरो होता है। अगर मुझे यहाँ पे कोई भी पॉइंट लिखना है तो एक्स तो वहां पर होगा लेकिन वाई नहीं होगा। यही मैंने आपको बताया था। अगर वाई पे किसी पॉइंट की बात कर रहे हैं तो एक्स वहां पे जीरो होगा और वाई का कोऑर्डिनेट वहां पर होगा, वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, कुछ भी होगा, लेकिन एक्स का कोऑर्डिनेट हमेशा यहाँ जीरो होगा। और एक्स एक्सिस पे एक्स का कोऑर्डिनेट की कोई ना कोई वैल्यू होगी, वन टू थ्री फोर या नेगेटिव में होगी, लेकिन वाई कोऑर्डिनेट यहाँ पे क्या होगा, हमेशा जीरो होगा। तो इसका मतलब y-axis के ऊपर जब हमें कोई पॉइंट का कोऑर्डिनेट निकलना है, that means यहाँ पे आपका क्या होगा, लेट की पॉइंट ए ले लेते हैं, इसका x-coordinate जीरो होगा, y की वैल्यू कुछ ना कुछ होगी और z का कोऑर्डिनेट भी यहाँ पे क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि हम थ्री डायमेंशनल की यहाँ पर बात कर रहे हैं। ठीक है, तो ये ऐसा पॉइंट है, इसके कोऑर्डिनेट हमें निकाल के बताने, that means कि y की वैल्यू यहाँ निकाल के, y की वैल्यू क्या वन है, टू है, थ्री है, जो भी आप पुट कर दोगे तो इसका कोऑर्डिनेट यहाँ पे आ जाएगा। तो कुछ न कुछ कंडीशन दी होगी तभी हम इसको निकाल पाएंगे। तो इसने कहा find the coordinates of a point on y axis which are at a distance of 5 root 2 from the point P 3 minus 2 comma 5. तो ये आपको कह रहा है कि आप जो है यहां पर y axis पे किसी कोऑर्डिनेट को आप निकाल करके बताओ जो किसी और पॉइंट P से इस डिस्टेंस पे है। तो ये तो मैंने समझाने के लिए बनाया, बाकी अभी नॉर्मल हम यहाँ पे फिगर बनाते हैं। तो हमारे पास एक पॉइंट है A, ठीक है, और एक पॉइंट है आपके यहाँ पर पास P है। तो P के कोऑर्डिनेट क्या है, थ्री माइनस टू फाइव है, और A के कोऑर्डिनेट क्या है आपके जीरो कॉमा वाई कॉमा जीरो है। इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है वो आपको कितनी दी हुई है, फाइव रूट टू दी हुई है। ये हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि A पॉइंट से P की जो डिस्टेंस है वो फाइव रूट टू है, तब आप यहाँ पे इस y की वैल्यू निकाल करके बताओ, क्योंकि ये तो जीरो ये भी जीरो, तो आपको यहाँ पे इस कोऑर्डिनेट को निकालना, that means यहाँ पे ओनली y की वैल्यू को निकालना है। ये समझ में आ गया। तो ये हमने एक्सिस के थ्रू मैंने आपको ए के कोऑर्डिनेट कैसे निकालने वो समझा दिए।
तो देखो डिस्टेंस फॉर्मूले में दो तरह के क्वेश्चन होते हैं, या तो आपको कोऑर्डिनेट दिए होंगे और डिस्टेंस निकालनी होती है। दूसरा क्वेश्चन होगा आपको डिस्टेंस दिया होगा और इनमें से किसी के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे निकालने पड़ेंगे। तो अब बस यहाँ पे आपकी ए से लेकर के पी तक की डिस्टेंस फाइव रूट टू दी हुई है, तो हम वही डिस्टेंस का फॉर्मूला लगा करके इसको सॉल्व कर लेंगे। तो आंसर कैसे लिखेंगे, since point is on y axis, point कौन सा, ये वाला A point, ये पॉइंट जो है वो y-axis के ऊपर है, इसलिए एक्स एंड जेड कोऑर्डिनेट इसके जीरो होंगे। तो ये जो पॉइंट है वो हमने यहाँ पे लिख दिया, इसके कोऑर्डिनेट दिए हैं। फिर गिवन और है आपको पॉइंट ए इज, ये पॉइंट जो है वो फाइव रूट टू डिस्टेंस है इस पॉइंट से, three minus two comma five से। That means P A equal to कितना है आपका फाइव रूट टू यहाँ पर है। तो डिस्टेंस का फॉर्मूला लगा लो, यहाँ पे डिस्टेंस का फॉर्मूला मैं इधर लगा देती हूँ। तो distance P A equal to आप कैसे फाइंड करते हो, X two minus X one का square plus Y two minus Y one का square plus Z two minus Z one का स्क्वायर। यही आपके पास फॉर्मूला होता है ना। तो इसमें से किसी को भी X one Y one Z one ले लो, किसी को भी X two Y two Z two ले लो। तो ये मैंने एक्स वन ले लिया, ये वाई वन ले लिया, ये जेड वन ले लिया, ये मैंने एक्स टू ले लिया, ये वाई टू ले लिया और ये मैंने जेड टू ले लिया। अब ये पॉइंट तो आपका एक्सिस पे है और ये वाला पॉइंट इस तरह से हवा में यहाँ पर, जैसे ये पॉइंट के टिप आप यहाँ पे देख रहे हो ना, पेन के टिप इस तरह से ऊपर पॉइंट है, वो किसी एक्सिस पे नहीं है। थ्री डी में तो यही होता है ना, जैसे एरोप्लेन उड़ रही है या कोई चिड़िया उड़ रही है तो वो थ्री डी में उड़ते हैं, तो किसी एक्सिस के ऊपर नहीं होगा, ना ही किसी प्लेन के ऊपर होगा। ये पॉइंट कहाँ होगा, इस तरह से हवा में होगा। तो हवा वाला पॉइंट तो बना नहीं सकते ना, इसीलिए ये हमने इजी फिगर यहाँ पे बना लिया। अब डिस्टेंस का फॉर्मूला लगाते हैं तो P A equal to P A कितना, X two minus X one, तो थ्री माइनस जीरो हो गया, तो ये हो गया थ्री माइनस जीरो का स्क्वायर। फिर वाई टू, वाई टू कितना है आपका माइनस टू, फॉर्मूले का माइनस, और वाई वन कितना है तो आपका वाई है, तो ये स्क्वायर हो गया। फिर प्लस आपका Z two minus Z one, तो फाइव माइनस जीरो का स्क्वायर, तो ये हो गया आपका फाइव माइनस जीरो का स्क्वायर इक्वल टू आपको डिस्टेंस दी हुई है फाइव रूट टू। एक बार इसको सॉल्व कर लें, पहले अंदर से सॉल्व कर लें, उसके बाद देखते हैं क्या करना है। तो रूट आपका एज इट थ्री में से जीरो गया तो थ्री का स्क्वायर हो गया, तो थ्री का स्क्वायर आपका यहाँ पर कितना हो गया, नाइन हो गया। थ्री माइनस जीरो थ्री होता है, थ्री का स्क्वायर नाइन हो गया। फिर ये आपका माइनस टू माइनस वाई का स्क्वायर ये, फिर फाइव माइनस जीरो का स्क्वायर क्या होता है, फाइव माइनस जीरो फाइव होगा, फाइव का स्क्वायर कितना हो गया आपका ट्वेंटी फाइव हो गया, इक्वल टू फाइव रूट हो गया। एक्चुअल में हमें यहाँ पे क्या करना है, y की वैल्यू निकालनी, y की वैल्यू निकालनी, तो ये पूरी इक्वेशन हमारी y के अंदर ही है, एक ही वेरिएबल है ना यहाँ पे, तो बस अब इसको सॉल्व करना है। तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होता है, रूट को हटाना होता है। रूट हटाने का एक ही तरीका है, squaring both side, squaring both side, ये हमारा रूट हटाने के लिए है। तो रूट अगर आप इधर भी स्क्वायर कर दो तो ये आपका कितना हो गया, माइनस टू माइनस वाई का square, twenty five plus nine कितना हो जाएगा, तो ट्वेंटी फाइव प्लस नाइन आपका यहाँ पर हो जाएगा थर्टी फोर हो जाएगा। तो इसको यहाँ पे लिख लेते हैं, तो ये मैंने सीधा यहाँ पे लिख दिया और ये हो गया स्क्वायर और इधर भी स्क्वायर हो गया तो ये हो गया फाइव रूट टू का स्क्वायर हो गया। तो यहाँ तो स्क्वायर से रूट कैंसिल हो गया तो बचा कितना? माइनस टू माइनस वाई का स्क्वायर प्लस थर्टी फोर बचा। और इधर तो फाइव रूट टू का स्क्वायर तो फाइव का स्क्वायर अलग हो जाएगा और रूट टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा? अलग हो जाएगा, इस तरह से। दो टर्म है ना तो भाई दोनों का अलग अलग होगा। फाइव का स्क्वायर हो गया ट्वेंटी फाइव और रूट टू तो रूट से स्क्वायर कैंसिल हो गया तो टू बच गया तो ट्वेंटी फाइव इंटू टू यानी कि फिफ्टी आ गया। तो यहाँ पे आ गया फिफ्टी। ठीक है, अब एक बार इसको खोल लेते हैं यहाँ पे। तो आप यहाँ पे एक चीज समझो कि जो आपका a plus B का होल स्क्वायर होता है ना, वही आपका ये माइनस ए माइनस बी का स्क्वायर होता है। A प्लस बी के स्क्वायर का फॉर्मूला वो इक्वल होता है माइनस ए माइनस बी के स्क्वायर के। सेम साइन होगा ना तो वही फॉर्मूला होगा, A square plus B square plus two A B. और अगर डिफरेंट साइन है, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, तो नेगेटिव वाला A square plus B square minus two A B होगा। ये आप यहाँ पे समझ लो, कहीं कहीं पे आप इस तरह से एक्स वन एक्स टू लोगे तो कहीं ना कहीं आ जाएगा। तो ये सेम यही फॉर्मूला ए स्क्वायर यानी माइनस टू का स्क्वायर क्या हो गया, फोर होगा। बी स्क्वायर यानी माइनस वाई का स्क्वायर कितना हो गया, तो वाई स्क्वायर हो गया। फिर प्लस टू ए बी तो टू टू जा फोर, ये हो गया आपका फोर वाई हो गया। तो ये मुझे यहाँ पे क्या दिख रही है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनती हुई दिख रही है। तो इसको फिफ्टी को भी उधर ले जाते हैं तो प्लस का फिफ्टी उधर जाके माइनस का फिफ्टी हो जाएगा। तो इसको बस सॉल्व करना, आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी। ये वाई स्क्वायर हो गया, फोर वाई हो गया, थर्टी फोर प्लस फोर कितना हो गया, थर्टी एट हो गया। फिफ्टी एट में से थर्टी एट गया तो ट्वेल्व बचा, लेकिन साइन क्या आएगा, नेगेटिव आएगा क्योंकि फिफ्टी बड़ा, जो बड़ा है उसका साइन आएगा। अब वही मिडिल टर्म स्प्लिट करना है तो हमें दो नंबर ऐसे चाहिए कि जिनका यहाँ पे ए कौन है तो वन है, वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है, बी कौन है, जब भी मिडिल टर्म स्प्लिट करते हैं हम सारे यहाँ पॉजिटिव लेते हैं, बी कौन है तो वाई का कोफिशिएंट फोर है और सी कौन है तो ये आपका ट्वेल्व है। ठीक है, माइनस ट्वेल्व है बट माइनस नहीं लो, माइनस का काम कहीं पे और लेंगे। तो हमें दो नंबर ऐसे चाहिए जिनका प्रोडक्ट करो तो ए इंटू सी यानी कि ट्वेल्व आना चाहिए, और जिनका यहाँ पे साइन का काम है यहाँ देखना कि पी प्लस क्यू करेंगे पी माइनस क्यू, तो यहाँ माइनस है तो पी माइनस क्यू आपका बी यानी कि फोर आना चाहिए। तो बहुत सिंपल है, सिक्स इंटू टू क्या होता है, ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व के तो फैक्टर बनाने हमें, और सिक्स माइनस टू कितना होता है तो आपका फोर होता है। तो यानी कि हमें दो नंबर ऐसे मिल गए, सिक्स एंड टू हो गया। नहीं आता तो ट्वेल्व के इस तरह से फैक्टर बना करके भी देख लो, बाकी बहुत सिंपल था तो मैंने यहाँ पे डायरेक्ट लिख दिया। तो ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, तो ये हो गया आपका वाई स्क्वायर, फोर की जगह पे क्या लिखेंगे, सिक्स माइनस टू लिखेंगे, y minus twelve equal to zero. तो बस अब इसको सॉल्व कर दो, ये वाई स्क्वायर हो गया, सिक्स इंटू वाई तो सिक्स वाई हो गया, plus minus minus two into y two y हो गया, फिर माइनस का twelve equal to zero. First two में से कॉमन लो तो ये वाई स्क्वायर और सिक्स वाई, इसमें से वाई कॉमन आ रहा है तो ये आपका यहाँ पे क्या बचा, इधर से वाई बच गया, इधर से सिक्स बच गया। यहाँ पे जो भी साइन आता है वो बाहर आ जाता है, तो टू टू के टोटल टू भी आता है, ट्वेल्व भी आता है, तो ये बाहर आ गया। तो यहाँ से वाई प्लस कितना बच गया, सिक्स बच गया। भाई नेगेटिव साइन बाहर ले ले तो दोनों पॉजिटिव हो जाएंगे ना, इक्वल टू जीरो। तो ये हो गया आपका y प्लस सिक्स, जो दोनों कॉमन थे वो एक साथ लिखो और जो बाहर कॉमन ले रखे हैं वो एक साथ लिखो, y minus two equal to zero. ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या होगा, हमें दो वैल्यू मिली, यहाँ इसको सॉल्व करें, when Y plus six equal to zero है, तो y इक्वल टू कितना, प्लस का सिक्स इधर आके माइनस का सिक्स हो गया। फिर next when y minus two equal to zero, तो दिस इंप्लाइज y कितना हो जाएगा, माइनस टू इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस का टू हो जाएगा। यानी कि हमें दो वैल्यू है, एक टू मिली है, एक माइनस सिक्स मिली है, दोनों पॉसिबल है भाई। एक्सिस के ऊपर तो पॉजिटिव नेगेटिव दोनों तरह की वैल्यू होती है ना, चाहे आप यहाँ पे इधर जैसे यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक्स की सारी वैल्यू पॉजिटिव होती है, उधर नेगेटिव होती है, तो दोनों आंसर यहाँ पे वैलिड है। तो क्या कोऑर्डिनेट हो जाएंगे, एक बार आप यहाँ पे जो कोऑर्डिनेट थे ना, एक बार यहाँ पे टू लिख दो और एक बार यहाँ पे माइनस सिक्स लिख दो, हमें यहाँ पे दो कोऑर्डिनेट ऐसे मिल रहे हैं जिसकी इस y-axis से डिस्टेंस कितनी, फाइव रूट टू है। तो ये आपका एक पॉइंट ए है और एक और पॉइंट है जिसकी अगर आप देखोगे तो उससे भी डिस्टेंस आपकी कितनी आ रही है, फाइव रूट टू ही यहाँ पर आ रही है। ठीक है, तो फाइनल आंसर जैसे हमें क्वेश्चन पूछेगा वैसे ही लिखते, thus the coordinates of the required point is, तो वो क्या हो जाएंगे, zero comma two comma zero and zero comma minus six comma zero. तो एक बार टू रख दिया y की जगह और एक बार हमने यहाँ पे माइनस का सिक्स रख दिया। ठीक है, इजी क्वेश्चन, कोई टफ नहीं था कि ऐसा कुछ, बस आपको ये पॉइंट समझ में आना चाहिए कि ये पॉइंट आपको कैसे लिखना है। y-axis पे है तो y coordinate होगा, बाकी दो जीरो, x पे है तो x होगा, बाकी दो जीरो, और z पे है तो z होगा, बाकी दो आपके यहाँ पे क्या हो जाएंगे, जीरो। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पे देखो, बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये भी। A point R with x coordinate four lies on the line segment joining the points P and Q. Find the coordinates of the point R. तो देखो ये आपको यहाँ पे क्या कह रहा है कि एक पॉइंट आर है, अभी कोऑर्डिनेट को छोड़ दें, एक पॉइंट आर है जो कहां पर है, लाई कर रहा है कहां पर, ऑन line segment, एक line segment के ऊपर लाई कर रहा है, और वो लाइन कैसे बन रही है, P एंड Q को ज्वाइन करने से बन रही है। तो देखो यहाँ पे पहले यहाँ पे फिगर से समझोगे आप यहाँ पे, ठीक है। तो ये एक line segment है, ए इसका P है कोऑर्डिनेट है, ये Q है। तो PQ को ज्वाइन करने से आपके यहाँ पे एक line segment बन रही है और जो R पॉइंट है वो इसके ऊपर लाई कर रहा है, यानी यहाँ यहाँ कहीं पर भी जो आया आपका R पॉइंट है। तो ये हमारे लेट कर लिया कि ये हमारा यहाँ पे आर पॉइंट है, ठीक है, और हमें इस आर पॉइंट के ही कोऑर्डिनेट यहाँ पे फाइंड करने हैं। R point R lie on the lies on the line segment, line segment joining the points P and Q, जो कि P and Q को ज्वाइन करने से बन रही है, R point उस पर लाई कर रहा है, आप उस R के coordinates यहाँ पे फाइंड करके बताओ, ये हमें कहा है। एक और चीज हमें यहाँ पे दी है कि जो R पॉइंट है उसका x coordinate क्या है, फोर है। अब ये R पॉइंट है तो इसके भी coordinates होंगे, जैसे इसके कोऑर्डिनेट है, इसके कोऑर्डिनेट है, इसके भी तो coordinates होंगे, क्योंकि हमें R के ही तो coordinates फाइंड करने के लिए कहा है। तो इन्होंने टोटल तीन कोऑर्डिनेट आएंगे, एक x आएगा, एक y आएगा, एक z आएगा, लेकिन इसमें से इन्होंने कहा है कि भाई x कोऑर्डिनेट जो है वो इसका फोर है। अब हमें y के बारे में नहीं पता और हमें z के बारे में नहीं पता कि इसका y कोऑर्डिनेट क्या है, इसका z कोऑर्डिनेट क्या है, वो हमें यहाँ पे नहीं पता है। हमें सिर्फ यहाँ पे कहा है कि PQ एक लाइन को ज्वाइन करने से ज्वाइन कर रही है, उसके बाद एक R पॉइंट है और R पॉइंट का x कोऑर्डिनेट आपका फोर है। तो बाकी के दो कोऑर्डिनेट क्या हो गए, y और z हो गए। अब आप यहाँ पे r कोऑर्डिनेट को फाइंड करके बताओ। अब बुक में तो हिंट दिया हुआ है अब आप सोचो कि आप डिस्टेंस फॉर्मूला से निकाल सकते हो या सेक्शन फॉर्मूला से निकाल सकते हो। ये अगर हमें मिड पॉइंट दिया होता तो हम मिड पॉइंट फॉर्मूला भी यहाँ लगा सकते थे, बट are आपको यहाँ पे मिड पॉइंट फॉर्मूला नहीं दिया। आर कहीं पर भी हो सकता है, इधर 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 कहीं पर भी हो सकता है। तो जिस तरह जैसे अब आपको तीन पॉइंट दिए, आप सोचो इसको करेंगे कैसे, ठीक है। तो हम, मैं यहाँ पे ये सोचती हूँ क्योंकि डिस्टेंस फॉर्मूला लगा ले तो डिस्टेंस फॉर्मूला हम तब लगा सकते थे जब मुझे इनके डिस्टेंस के बीच में कुछ रिलेशन बताओ कि भाई P से R तक की डिस्टेंस ये है या R से Q तक की डिस्टेंस ये है, तो वो तो हम यहाँ पे नहीं लगा सकते क्योंकि डिस्टेंस के बारे में यहाँ पे कोई आइडिया नहीं है। बट हम यहाँ पे सेक्शन फॉर्मूला लगा सकते हैं। सेक्शन फॉर्मूला क्यों लगा सकते हैं कि लेट की जो ये R है वो PQ को K is to one ratio में यहाँ पे क्या कर रहा है, डिवाइड कर रहा है। जो आर पॉइंट है वो PQ को K is to one ratio में डिवाइड कर रहा है। तो उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, जो आर के कोऑर्डिनेट दिए हुए हैं हम आर के एक और कोऑर्डिनेट लेकर क्या सकते हैं फॉर्मूले वाले मेथड से। तो ये भी आर के कोऑर्डिनेट होंगे, ये हम फॉर्मूले से सॉल्व करके लाएंगे वो भी आर के कोऑर्डिनेट होंगे। तो उन दोनों को हम सॉल्व करेंगे तो हमारी के की वैल्यू भी आ जाएगी, हमारी वाई की वैल्यू भी आ जाएगी और हमारी जेड की वैल्यू भी यहाँ से आ जाएगी। और इस तरह से हम आर के कोऑर्डिनेट को फाइंड कर लेंगे। तो बस समझ में आ गया आपको। अब देखो कैसे करेंगे, ठीक है। तो देखा, given that point R lie on the line segment PQ and its x coordinate is 4, so let point R be, R के कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे, 4 कॉमा वाई कॉमा जेड हो जाएंगे। देखो रिप्रेजेंट करने का तरीका भी आना चाहिए और नोट्स के लिए आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, नहीं तो MathsTeacher डॉट ब्लॉग पे जाकर के भी आप नोट्स फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। Let R divided let R divide the line segment PQ in the ratio K is to one. तो हमने कहा कि जो ये लाइन आर पॉइंट है वो PQ को K is to one ratio में डिवाइड कर रहा है। तो रेशियो में डिवाइड कर रहा है तो वही हमारा सेगमेंट वाला फॉर्मूला कि we know that coordinate of P that divide A B internally in the ratio. जब भी हमें पता है इंटरनली, जब हमें एक्सटर्नली दिया है तभी वो फॉर्मूला लगाना, अदरवाइज हम हमेशा इंटरनली वाला ही लगाएंगे। M one ratio M two, तो ये हमारा फॉर्मूला होता है। ये फॉर्मूला आपको एज इट इज यहाँ पे कॉपी कर लेना है कि इस पी के कोऑर्डिनेट निकालने के लिए M one X two M two X one इसी तरह से करते थे ना, तो वही फॉर्मूला हमें यहाँ पे लगा देना है। तो हम कोऑर्डिनेट ऑफ आर जो हमारे एक तो ये है जो कि हमें क्वेश्चन में गिवन थे उसके कंडीशन हम अकॉर्डिंग हमने बनाए हैं। अब एक और हम यहाँ पे लिखते हैं फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। तो कोऑर्डिनेट ऑफ आर आपके यहाँ पे क्या हो जाएंगे, वही k into eight one into two. पहले x-coordinate लिखें तो k इंटू एट कितना हो जाएगा आपका, eight k plus two into one two हो गया, डिवाइडेड बाय के प्लस वन हो गया, ये हमारा फॉर्मूला। फिर y का लिखो तो k इंटू जीरो, तो k इंटू जीरो तो जीरो हो गया, और माइनस थ्री इंटू वन तो यहाँ पे आपका सिर्फ क्या बचा, माइनस थ्री बचा। भाई k इंटू जीरो तो जीरो हो गया ना, तो क्यों लिखे हैं उसको, ये k प्लस वन हो गया। फिर z के लिए लिखो k इंटू टेन तो ये आपका टेन के हो गया, फिर प्लस वन इंटू फोर तो ये आपका फोर हो गया, डिवाइडेड बाय आपका यहाँ पर क्या हो गया, k प्लस वन हो गया, ठीक है। और नहीं समझ में आ रहा तो मैं यहाँ पे k और लिख लेती हूँ, ठीक है।
यहाँ पे k इंटू जीरो जीरो हो गया, तो और जीरो प्लस और ये माइनस थ्री, इस तरह से लिख दिया। तो कोऑर्डिनेट ऑफ आर ये भी है, कोऑर्डिनेट ऑफ आर ये भी है, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या हो जाएंगे, दोनों लेफ्ट इक्वल है तो राइट भी इक्वल हो जाएंगे। तो ये कोऑर्डिनेट क्या क्वेश्चन में दिए और ये हमने फॉर्मूले से निकाले, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, तो this implies coordinate of R, ये वैल्यू यहाँ पे रख दो, ये वाली वैल्यू ना ये इसकी यहाँ पे रख दो, फोर कॉमा वाई कॉमा जेड, तो हमें क्या यहाँ पे कंपेयर करने में इजी रहेगा। तो eight k plus two upon k plus one, फिर ये हो जाएगा minus three upon k plus one, और ये हो जाएगा आपका ten k plus four upon k plus one हो गया। तो कंपेयर करो, एक्स को एक्स से करेंगे, वाई को वाई से करेंगे, जेड को जेड से करेंगे। एक्स को एक्स से करेंगे तो यहाँ पे सिर्फ के वेरिएबल है तो हमें यहाँ से के की वैल्यू मिल जाएगी। फिर वाई को वाई से करेंगे तो यहाँ वाई भी है के भी है, यहाँ से के की जो वैल्यू आएगी वो यहाँ पुट कर देंगे तो वाई मिल जाएगा। जेड को जेड से करेंगे तो के की वैल्यू जो आएगी वो यहाँ भी पुट कर देंगे तो हमें जेड मिल जाएगा। तो सॉल्व करो वन बाय वन, ठीक है। तो solving x coordinate, x coordinate यहाँ कौन है, फोर है, यहाँ x-coordinate कौन है, eight k plus two upon k plus one है। तो बस इसको सॉल्व करो, हमें एक्स की यहाँ पे के की वैल्यू मिल जाएगी। तो ये फोर, ये डिनोमिनेटर में ना इधर चला जाएगा, तो फोर इंटू आपका के प्लस वन हो जाएगा, इक्वल टू कितना हो गया, एट के प्लस आपका टू हो गया। ना उसको सॉल्व करो, फोर इंटू के तो फोर के हो गया, फिर फोर इंटू वन तो ये आपका फोर हो गया, equal to eight k plus आपका टू हो गया। फोर के को इधर भेज दो, वेरिएबल वेरिएबल एक साइड, नंबर नंबर एक साइड, तो ये प्लस का टू उधर जाएगा तो फोर माइनस टू हो गया, ये एट के हो गया, प्लस का फोर के इधर जाएगा तो माइनस का फोर के हो गया। तो फोर में से टू गया तो आपका टू बचा, एट में से फोर गया तो फोर बचा, के एज इट इज इसके चिपका हुआ वैसे लिख दिया। के की वैल्यू चाहिए तो टू यहाँ पर है, ये फोर इसके डिनोमिनेटर में आ जाएगा तो ये आपका यहाँ पर हो गया। तो टू के टाइम टू आया वन टाइम, टू के लिए फोर आया टू टाइम, तो यानी कि हमारे पास के की वैल्यू कितनी है यहाँ से वन बाय टू हो गई। तो पहले को सॉल्व करके तो हमारी यहाँ से के की वैल्यू आ गई। अब हम यहाँ पे दूसरा सॉल्व करते हैं वाई कोऑर्डिनेट को। तो y coordinate को सॉल्व करना है तो y इक्वल टू y, इधर इधर लेफ्ट में कौन है y, इधर राइट में कौन है तो ये है, तो माइनस थ्री अपॉन क्या हो गया k प्लस वन हो गया। तो इसको सॉल्व करो तो हम लेफ्ट को पहले उधर ले जाते हैं, तो ये y k plus one divide में इधर आ जाएगा आपका मल्टीप्लाई में इक्वल टू माइनस थ्री हो गया। तो k की वैल्यू तो हमें पता है ना भाई, दो वेरिएबल है तो कैसे वैल्यू आएगी, तो k की वैल्यू हमें यहाँ से पता है तो k की वैल्यू पुट कर लो। तो y इंटू के की वैल्यू कितनी वन बाय टू, तो ये one by two plus one हो गया इक्वल टू थ्री। तो वन एंड हाफ ऐड करके कितना आता है थ्री बाय टू आता है ना, भाई एलसीएम करके कर लेना, वरना one plus one by two कितना होता है तो थ्री बाय टू होता है। ये इस तरह से एलसीएम लेकर के आप इसको सॉल्व कर सकते हो। तो ये थ्री बाय टू हो गया और ये इक्वल टू थ्री। Y की वैल्यू चाहिए three as it is, two denominator में न्यूमरेटर में चला जाएगा, ये न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में आ जाएगा। भाई थ्री बाय टू था, इधर जाके टू बाय थ्री बन जाएगा, थ्री से थ्री कैंसिल हो गया तो y इक्वल टू कितना आ गया आपका यहाँ पर टू आ गया। अच्छा अच्छा यहाँ माइनस रह गया, ये माइनस बाकी था ना साथ में, ये तो, तो ये माइनस है, तो इसका मतलब यहाँ पे माइनस का टू आएगा। वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस का टू। नाउ जेड कोऑर्डिनेट, इधर जेड ही है तो जेड लिख दो। इधर कौन है, इधर टेन के प्लस फोर है डिवाइडेड बाय के प्लस वन है, यही है। तो भाई पहले इसको डिनोमिनेटर को उधर ले जाते ताकि कंफ्यूजन ना हो। तो ये हो गया आपका के प्लस वन हो गया और इधर टेन के प्लस आपका फोर हो गया। अब रखो अगेन के की वैल्यू, तो ये हो गई one by two plus one हो गई इक्वल टू टेन इंटू के की जगह वन बाय टू रखा प्लस फोर हो गया। के की वैल्यू हमने निकाल ली ना पहले से, तो ये one by two plus one कितना होता है, तो थ्री बाय टू होता है। तो ये two plus one mix number होता है ना, उस तरह से सॉल्व किया। टू से ये कैंसिल हो गया फाइव, तो फाइव प्लस फोर हो गया नाइन, तो z इक्वल टू नाइन हो गया और ये इधर आएगा थ्री बाई टू इधर आके टू बाई थ्री हो जाएगा, थ्री के टेबल में नाइन आया थ्री टाइम, तो z इक्वल टू थ्री टू जा कितना हो गया सिक्स हो गया। तो जो हमें यहाँ पे चाहिए थे, आपको क्या कहा था, find the coordinates of the point R. R के कोऑर्डिनेट क्या है, four comma y comma z है, तो वाई एंड जेड की वैल्यू तो हमने निकाल चुके हैं। तो फाइनल आंसर लिख लो, hence coordinate of, hence coordinates of point R equal to four है, फोर हमें क्वेश्चन में पहले से दिया हुआ था, फोर है। नाउ वाई, तो वाई माइनस टू है और जेड तो जेड तो आपका यहाँ पे कितना है सिक्स है। तो ये हमारे आर के क्या हो गए, कोऑर्डिनेट्स हो गए। नाउ लास्ट क्वेश्चन देखें, ये भी इजी क्वेश्चन था, ऐसा कुछ नहीं था इसमें समझने जैसा कि बहुत टफ हो आपको, बिल्कुल फोर क्वेश्चन था वैसे ही था। फोर में एक्सिस के ऊपर था और यहाँ पे एक्सिस ना देकर के इसका एक कोऑर्डिनेट हमें यहाँ पे दिया हुआ था। नाउ क्वेश्चन नंबर सिक्स देखो, last question, if A and B be the points, आपको यहाँ पे क्या कह रहा है, ए बी दो पॉइंट्स है, थ्री फोर फाइव ए है और minus one three minus seven आपका बी पॉइंट है। Find the equation of the set of the points P such that PA square plus PB square equal to K square where K is a constant. तो आपको यहाँ पे क्या कह रहा है कि भाई एक पॉइंट आपका ए है, एक पॉइंट आपका यहाँ पे बी है और एक और पॉइंट है पी। तो आपको ये नहीं कहा क्वेश्चन में कि PA equal to PB है या फिर है ना आपका कोई क्या PA plus PB equal to ten है। अब हमें यहाँ पे क्या कर दिया, इक्वेशन को चेंज कर दिया कि एक P पॉइंट ऐसा है जिसकी A से ले, P से A तक की डिस्टेंस का स्क्वायर और P से B तक की डिस्टेंस का स्क्वायर है, उन दोनों का आपने सम कर दिया। ये PA का मतलब क्या है, PA का मतलब P से A तक की डिस्टेंस ही तो है, तो उस डिस्टेंस का बाद में स्क्वायर कर दिया। फिर P से लेकर के B तक की डिस्टेंस निकाली, उसका स्क्वायर कर दिया, दोनों का सम आपको यहाँ पे K स्क्वायर दे रखा है। तो आपको फाइंड यहाँ पे क्या करना है कि ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स होंगे, P के कोऑर्डिनेट एक्चुअली की यहाँ पे बात कर रहे हैं, तो P के यहाँ पे बहुत सारे कोऑर्डिनेट्स होंगे जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहे होंगे। लेट की one comma two comma one है, लेट की आपका two comma three comma five है, ऐसे बहुत सारे इनफाइनाइट पॉइंट्स हैं। तो आपको एक ऐसी इक्वेशन बना करके लानी है जो इन सारे पॉइंट्स को सेटिस्फाइड करती है। यही तो कहा, find the equation of the set of the points P। तो P के वो सारे जो भी पॉइंट्स यहाँ पे आ रहे हैं उन सारे पॉइंट्स की आप एक इक्वेशन बना करके लेके आओ, लेकिन वो इक्वेशन इस तरह से होनी चाहिए कि P A square plus P B square, मतलब P के पॉइंट से ये ये डिस्टेंस इसमें रख दो तो ये आपका लेफ्ट इक्वल टू क्या होना चाहिए, राइट होना चाहिए। मतलब आपने P की जगह यहाँ पे रखा वन रखा, टू रखा, वन रखा, तो P से A तक की डिस्टेंस का स्क्वायर, P से B तक की डिस्टेंस का स्क्वायर, यहाँ पे k स्क्वायर constant कुछ आना चाहिए। तो एक्चुअल में हमारे पास यहाँ पे k तो क्या है, constant है, k को हमें यहाँ पे नहीं देखना, हमें सिर्फ यहाँ पे क्या करना है, एक इक्वेशन बनानी। तो इक्वेशन बनाने के लिए हमें ये कंडीशन यहाँ पे दी हुई है, तो इस कंडीशन के अकॉर्डिंग आपको P से A तक की डिस्टेंस चाहिए। तो हमने वही वेरिएबल पॉइंट जो थे वो वेरिएबल की फॉर्म में ले लिए कि ये जो जितने भी पॉइंट्स होंगे उसको ये हमारा एक्स वाई जेड रिप्रेजेंट करेगा। तो हमें एक इक्वेशन बनानी है। अब इक्वेशन आपकी चाहे लीनियर में बने, चाहे क्वाड्रेटिक में बने, चाहे क्यूबिक में बने, वो इक्वेशन कैसे भी हो सकती है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया। तो बहुत सिंपल है, P पॉइंट हमने ले लिया एक्स वाई जेड, अब P से A तक की डिस्टेंस निकालेंगे, P से B तक की डिस्टेंस निकालेंगे, फिर उनका स्क्वायर यहाँ पे वैल्यू को पुट कर देंगे और इसको सॉल्व करके हम यहाँ से हम एक इक्वेशन को बना लेंगे। तो गिवन पॉइंट्स आंसर ऐसे ही लिखना है, A point B point, let coordinates of point P X Y Z है। हमें P के कोऑर्डिनेट नहीं फाइंड करने, हमें इन सारे पॉइंट्स की यहाँ पे इक्वेशन बनानी है। जो भी यहाँ पे पॉइंट्स आएंगे जो इस कंडीशन को सेटिस्फाइड करेंगे उसकी हमें इक्वेशन बनानी है। और इक्वेशन किस तरह से होनी चाहिए, P A square plus P B square equal to K square, इस तरह को इक्वेशन हमारी होनी चाहिए, ठीक है। तो अब P से A तक की डिस्टेंस के लिए, तो डिस्टेंस का फॉर्मूला आपको पता ही है, P से A तक की डिस्टेंस हमें निकालनी, तो उसका डिस्टेंस का फॉर्मूला आपका क्या होता है, तो x2 minus x1 का square, y2 minus y1 का square plus z2 minus z1 का स्क्वायर, यही होता है ना हमारा फॉर्मूला। अब आप किसी को भी ये, इसको हम x1, इसको y1, इसको z1 ले लेते हैं, किसी को भी आप कुछ भी ले लो, ठीक है। हम x1 y1 इस बार इसको पहले लेते हैं, इसको x2, इसको y2, इसको z2 ले लेते हैं, इसको x1, इसको y1, इसको z1 ले लेते हैं। तो x2 माइनस x1 होता है ना, तो x माइनस थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, y माइनस फोर का हो जाएगा और ये z माइनस फाइव हो जाएगा। कैसे भी आप ले सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो पी ए कितना हो जाएगा आपका, यहाँ पे रूट होता है ना, ये डिस्टेंस के फॉर्मूला में क्या होता है, रूट होता है x two minus x one, तो x माइनस थ्री का स्क्वायर, तो ये हो गया आपका x माइनस थ्री का स्क्वायर। फिर y माइनस फोर का स्क्वायर, तो ये हो गया y माइनस फोर का स्क्वायर। फिर आपका क्या हो गया z माइनस फाइव का स्क्वायर, तो ये हो गया आपके z माइनस फाइव का स्क्वायर, ठीक है। फिर आपका पी बी स्क्वायर, तो पी बी स्क्वायर मतलब P से B तक की डिस्टेंस, तो ये पी ए स्क्वायर है, तो ये तो हमने पी ए निकाला, अब ये स्क्वायर हो गया। अब पी बी का स्क्वायर, तो P से B, तो ये आप यहाँ पे ले लो एक्स वन, वाई वन और जेड वन, तो x two minus x one, x, x two कितना है, एक्स है, माइनस एक्स वन कितना है, तो माइनस वन है। तो आप यहाँ पे देखो, मैं साइड में कर देता कि एक स्टेप मेरी यहाँ पे बढ़े ना। तो एक्स टू कौन है, एक्स टू आपका यहाँ पे एक्स है, फिर फॉर्मूले का माइनस है। फिर एक्स वन कौन है, तो ये आपका यहाँ पर माइनस का वन है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। ये दोनों माइनस मिलके क्या बनेंगे, माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, तो यहाँ पे सीधा एक्स प्लस वन लिख देती हूँ, ठीक है। फिर y two minus y one, तो वाई माइनस थ्री का स्क्वायर, तो ये हो गया आपका वाई माइनस थ्री का स्क्वायर हो गया। फिर z two minus z one, तो ये जेड टू तो आपका जेड ही है, और फिर ये अगेन आपका यहाँ पे यही आ गया, तो इसको मैं यहाँ पे लिख लें, Z2 कौन है तो z है, फिर फॉर्मूले का माइनस, z1 कौन है तो ये आपका माइनस का सेवन है, तो माइनस माइनस क्या होता है प्लस होता है, तो ये z प्लस क्या हो गया सेवन हो गया, और ये यहाँ पे ये हो गया, ठीक है। तो ये यहाँ पे हम लिख लेते हैं z प्लस सेवन का स्क्वायर, और इक्वल में क्या है आपका यहाँ पर k स्क्वायर, तो ये तो PB हुआ और ये PB का स्क्वायर हो गया, तो स्क्वायर से रूट कैंसिल, यहाँ भी स्क्वायर से रूट कैंसिल, तो बचा कौन आपका यहाँ पे, इधर बचा आपका x माइनस थ्री का स्क्वायर बचा, यहाँ पे आपका y माइनस फोर का स्क्वायर बचा, और यहाँ आपके z माइनस फाइव का स्क्वायर बचा। फिर इस वाले में से आपका x प्लस वन का स्क्वायर बचा, फिर आपका ये y माइनस थ्री का स्क्वायर बचा, और ये आपका z प्लस सेवन का स्क्वायर बचा, और इक्वल में कौन है आपका यहाँ पर k स्क्वायर। तो बस इतना सिंपल क्वेश्चन है, अब बस हमें इनको सॉल्व करना है। तो ये a माइनस बी का स्क्वायर क्या होता है, ए स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर, बी स्क्वायर तो थ्री का स्क्वायर नाइन हो गया, माइनस टू ए बी तो थ्री टू जा सिक्स एक्स हो गया, फिर ये हो गया वाई स्क्वायर, फिर फोर स्क्वायर सिक्सटीन हो गया, फिर माइनस माइनस है तो टू ए बी के आगे माइनस आएगा, टू ए बी तो two into four, four to जा एट वाई हो गया, फिर z माइनस फाइव तो ये हो गया जेड स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर हो गया twenty five, minus five to जा टेन जेड हो गया, फिर ये हो गया आपका एक्स स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन हो गया, प्लस का टू एक्स हो गया, फिर ये वाई स्क्वायर, इसको कर रहे हैं अभी, वाई स्क्वायर प्लस नाइन, फिर ये माइनस का थ्री टू जा सिक्स वाई हो गया। अब इसको करो तो ये हो गया आपका जेड स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर क्या हो गया फोर्टी नाइन, फिर प्लस सेवन टू जा तो फोर्टीन जेड हो गया, तो इक्वल में आपका के स्क्वायर हो गया। बस अब हमें इसको यहाँ पे क्या करना है, सॉल्व करना है। तो एक्स स्क्वायर यहाँ भी है और एक यहाँ भी, एक यहाँ से आएगा एक यहाँ से आएगा ना, तो दोनों ऐड होके आपके टू एक्स स्क्वायर हो जाएंगे। सेम आपका वाई स्क्वायर यहाँ भी है और वाई स्क्वायर यहाँ भी है, तो ये हो गया आपका यहाँ पे टू वाई स्क्वायर। फिर जेड स्क्वायर आपका यहाँ भी है और जेड स्क्वायर यहाँ भी है, तो ये आपका यहाँ पर हो गया टू जेड स्क्वायर। इस तरह से हम सॉल्व कर रहे हैं, पहले सारी स्क्वायर की टर्म लिख रहे हैं, उसके बाद एक्स वाई जेड की लिखेंगे और फिर कांस्टेंट लिखेंगे। फिर ये माइनस का सिक्स एक्स है, ये प्लस का टू एक्स है, तो नंबर को देखो आप, ये माइनस सिक्स है, ये प्लस का टू है, तो सिक्स में से टू गया तो फोर बचा, साइन नेगेटिव आएगा क्योंकि सिक्स बड़ा है और एक्स इसके साथ चिपका हुआ एज इट इज लिख दो। फिर वाई देखो, ये और ये माइनस माइनस क्या होता है प्लस होता है, तो एट प्लस सिक्स क्या हो गया फोर्टीन, साइन नेगेटिव आएगा क्योंकि दोनों नेगेटिव और वाई इसके चिपका के लिख दो। फिर जेड देखो, ये प्लस है और ये माइनस, प्लस माइनस माइनस होता है, फोर्टीन में से टेन गया तो आपका फोर बचा, साइन आएगा आपका यहाँ पे पॉजिटिव क्योंकि फोर्टीन बड़ा है और जेड यहाँ पे चिपका दो, तो हमने चिपका दिया यहाँ पर। अब बचे आपके नंबर्स, तो नंबर ये नाइन है, अब यहाँ पे देखो नंबर तो बहुत सारे, नाइन है, सिक्सटीन है, ट्वेंटी फाइव है, फिर आपका वन है, फिर अगेन आपका यहाँ पे नाइन है और ये आपका फोर्टी नाइन है, ठीक है। ये सारे नंबर है, तो ये सारे नंबर में आपके सारे ही प्लस है, नाइन प्लस सिक्सटीन, ये भी प्लस, ये भी प्लस, ये भी प्लस और ये भी प्लस, तो इन सबको जब आप यहाँ पे ऐड करोगे ना तो ये प्लस का वन हंड्रेड नाइन आएगा, इक्वल टू के स्क्वायर है।
तो constant आपको क्वेश्चन में पहले से राइट साइड में दिया हुआ है ना, तो हम भी यहाँ पे constant को राइट साइड में ले आते हैं, ठीक है। अब पीछे से आंसर मिलाना भी तो जरूरी है, वरना आप कहोगे मैम आपका आंसर तो रॉन्ग है। तो मैं यहाँ पे इसको इसलिए इधर भी लेके जा रही हूँ क्योंकि देखो यहाँ टू के टेबल में टू आता है, ये भी आता है, टू भी आता है, फोर आता है, फोर्टीन आता है, फोर आता है, बट ये नहीं आता है। तो मुझे यहाँ से टू कॉमन लेना है, तो मैं इसको हटा देती हूँ क्योंकि इसमें से टू कॉमन नहीं आ रहा है। तो ये आपका यहाँ पे क्या बचा, two x square plus two y square plus two z square minus four x minus का फोर्टीन वाई फिर प्लस का आपका फोर जेड हो गया, equal to k square plus का वन जीरो नाइन उधर जाके माइनस का वन जीरो नाइन हो गया। तो अब इनमें से सब में से टू कॉमन आ रहा है, तो ये हमने टू कॉमन ले लिया। अब देखो एग्जाम में तो फाइनल आंसर आप ये भी लिख दोगे ना तब भी आपका सही है, कोई नहीं रॉन्ग करेगा। अभी तो बुक से आंसर मिला करके मेरे को आपको देना है। तो टू कॉमन निकाला, ये एक्स स्क्वायर हो गया, ये वाई स्क्वायर हो गया, ये जेड स्क्वायर हो गया, माइनस का टू के टेबल में फोर आता है टू टाइम तो टू एक्स हो गया, टू के टेबल में फोर्टीन आता है सेवन टाइम तो सेवन वाई हो गया, टू के टेबल में फोर आता है टू टाइम तो ये टू जेड हो गया, equal to k square minus one zero nine. अब ये टू को इधर भेज दो क्योंकि constant सारे इधर रख रखे हैं, तो x square plus y square plus z square minus two x minus का सेवन वाई प्लस का टू जेड इक्वल टू आपका k square minus one zero nine divide by two हो गया। और यही वो इक्वेशन है, यानी कि P के जितने भी पॉइंट्स आएंगे ना वो सारी इस इक्वेशन को क्या करेंगे, सेटिस्फाइड करेंगे। तो ये आपकी यहाँ पर क्या हो गई, इक्वेशन हो गई, क्योंकि इसने हमें P के कोऑर्डिनेट नहीं निकालने के लिए कहा, उन सारे कोऑर्डिनेट की इक्वेशन निकालने के लिए कहा। तो ये उन सारे कोऑर्डिनेट्स की यहाँ पे इक्वेशन है, जो उसको सेटिस्फाइड करेंगे वो इसको भी यहाँ पे सेटिस्फाइड कर लेंगे। तो I hope आपको ये पूरा चैप्टर अच्छे से समझ में आया। नोट्स के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अदरवाइज आप MathsTeacher डॉट ब्लॉग पे जाकर के भी नोट्स फ्री में डाउनलोड कर सकते हो और अपने फ्रेंड्स को शेयर भी कर सकते हो। Thank you.